हाई फ्रेंज आज मैं आपको लेके चल रहे हूँ वाटर पार्क जो लेको लेंड के बिलकुल साइट में है इसकी टाइमिंग्स है टैन टू सेवन पीम यहाँ पर टू से लेके ट्वेल तक के एज के बचे बहुत एंजॉय कर सकते हैं और उनके साथ उनकी फैमिलीज भी यहाँ पर 15 स्लाइट्स है और उनके साथ ट्विस्ट एंट अंस भी हैं और कुछ बचों के लिए प्ले एरिया भी बनाए हुए हैं जहाँ पर वो अपने लिए बोट बना सकते हैं और लेगो से रिलेटेड कुछ पार्ख है जहाँ पर बच्चे खेल सकते हैं और उनके रेस्टोरेंस और शॉप्स हैं जहां से आप कुछ भी अपने पसंता ले सकते हैं और स्प्लैश करने के लिए यहां पर स्विमिंग ड्रेसेश भी दे हुई हैं तो वह भी आप पाए कर सकते हैं यह यहां के बहुती सुन्दर स्मॉल केम्प बनाये हैं इनको आप रैंट पी ले सकते हैं और इसमें अपने फैमिली के साथ खा भी सकते हैं चेंज कर सकते हैं अपना और आपको रेस्ट करने रेस्ट भी कर सकते हैं और इनके नाम बहुत अच्छे दिये हैं ऐलीफेंट पेट पिकॉक ऐसे नाम दिया हुए है यह एरिया वेफ पूल के बिलकुल सामने है और बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुन्दा एंड स्पीशिस है लेगो से रेलेटेर ये एक राइड बनाई है जिसमें बच्छे रेमोट से काँ जला सकते हैं और बहुत प्रचॉय कर सकते हैं अब हमारे जाने का ताइम आ गया है हमारे लपीता में थ्री देज खतम हुए आज और कल सुबह हम यहां से चले जाएंगे आई हो कि आपने मेरे सारे थीम पार्क को बहुत एंजॉय किया होगा और ये लास्ट में कुछ थीम पार्क का एंड में आपको दिखा रहे हूँ यहां का व्यू बहुत ही सुंदर है अमेजिंग है बिक्कुल ऐसा लगता है कि फ्रांस या इतली कम कंट्री में हम आ गए है ये जो आप देखा है ये वहां का रिवर लेंड कहते है इसको यहां पर वाकिंग पाथ भी बनाया हुआ है जहां पर आप रात में आराम से अपने फैमिली के साथ वाक कर सकते हैं बहुत इंजॉय करते हैं वाक करने में बहुत सुंदर ही रही है अब हम जा रहे हैं वापस लपीता और इसके साइथ की लाइटेंग्स और व्यूज आप देखें आपका भी मन खुश हो जाएगा यहां से जाने का मन तो बिलकुल भी नहीं करा है लेकिन जाना तो पड़ेगा और अब मैं आपके लिए लाओंगी कुछ दिफ्रेंट झाल